Hello friends, SSC CGL tier one का जो आपका रिजल्ट है उसको जारी करने के बाद अब SSC का जो इंतज़ार है वो है आपके नॉर्मलाइज मार्क्स का, क्योंकि SSC का जो एक अल्गोरिथम है नॉर्मलाइज मार्क्स को लेकर वो हमेशा ही काफ़ी ज़्यादा सस्पेंस पैदा करता है और सभी बच्चे ये जानने में काफ़ी उत्सुकता रहती है उनको कि उनको कितने ज़्यादा मार्क्स मिले हैं normalization के, क्योंकि जिन्हों का रा स्कोर कट ऑफ के आसपास था तो वो ये सोचना चाहेंगे कि कितने ज़्यादा वो कट ऑफ को पार करके गए हैं और जो कुछ कारण से आपकी कट ऑफ को क्लियर नहीं कर पाए उनके मन में यही सवाल है कि उनको normalization के कितने कम मार्क्स मिले कि वो कट ऑफ को पार करने से आपके चूक गए। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपके लिए जो normalization का वो एनालिसिस भी किया था उसके अंदर हमने देखा था कि काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन था। कई शिफ्ट के अंदर हमने twenty five plus thirty plus marks तक देखे थे कैंडिडेट्स के रा स्कोर के अंदर, और कईयों में कुछ दो तीन मार्क्स भी नहीं दिखते आते दिखे। तो फाइनली अब SSC ऑफिशियली आपके normalization मार्क्स के ऊपर जो सस्पेंस बना हुआ है वो क्लियर कर देगी। इस video में मैं आपको उसी के बारे में बताने वाला हूं। अगर आपने हमारे YouTube channel Smr Study Point को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक भी कर दें और अगर आपके कोई भी क्वेश्चन, क्यूरी, रिमार्क, सजेशन रहते हैं वो ज़रूर से बताएं, मैं आपका आंसर करने की पूरी कोशिश करूंगा। साथ में दोस्तों सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको ऑल पे कर दे ताकि आप किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन है वो मिस न करें। तो दोस्तों आज है सात जुलाई 2020 और सात जुलाई 2020 को ही आपके जो नॉर्मलाइजेशन मार्क्स हैं वो ऑफिशियली SSC की साइट के ऊपर घोषित हो जाएंगे, क्योंकि हम अपनी तरफ से कितना भी असेस कर लें जो शिफ्ट्स को टफ या इजी के वे में, पर जब आपकी तीन से नौ जुलाई के बीच में टोटल एग्ज़ाम हुआ है और इक्कीस से ज़्यादा शिफ्ट्स के अंदर आपके टोटल एग्ज़ाम की शिफ्ट बनती है तो normalization में कहीं ना कहीं थोड़ी सी ऊपर नीचे होनी पूरी संभावनाएं बनी रहती हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि Ssc cgl 2018 का जो टायर वन था उसके अंदर 44.5 मार्क्स तक हमने नॉर्मलाइज के बाद जो कैंडिडेट्स का रा स्कोर है वो बढ़ते हुए देखा था। तो इस बार भी normalization का लेवल है, जैसे कि फोर्थ है आपकी मार्च की शिफ्ट्स के अंदर लेवल थोड़ा सा ज़्यादा था एग्जाम का, फिफ्थ मार्च की शिफ्ट्स के अंदर भी थोड़ा सा ज़्यादा था, तो उसी हिसाब से आपका normalization इस बार भी इफेक्ट होने वाला है और मार्क्स उसी हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट होंगे। तो ऑब्वियसली SSC की साइट पर आपके जो नॉर्मलाइज मार्क्स हैं वो जैसे ही अपलोड होंगे मैं आपको उसके बारे में अपडेट करूंगा। तो अगर आपने हमारे YouTube channel Smr Study Point को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक भी कर दें और मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट अपडेट्स के साथ। टिल then take care, जय हिंद, जय भारत।